Armaan Malik की तरह शादी पर हो सकती है 7 साल जेल. हिंदुओं में एक से ज्यादा शादी पर क्या कहता है कानून? पायल कृतिका से पहले भी अरमान की हुई थी एक शादी. कैसा इन्फ्लुएंस युवाओं को दे रहे हैं अरमान, पायल और Kritika? Bigg Boss OTT season 3 में हिस्सा लेने वाले यूट्यूबर अरमान मलिक और उनकी दो पत्नियां payal malik और kritika malik इन दिनों बहुत सुर्खियों में हैं. payal malik शो से इक्विट हो चुकी हैं. वहीं अरमान मलिक को एक अन्य कंटेस्टेंट vishal pandey को थप्पड़ मारने की वजह से पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट किया जा चुका है. सोशल मीडिया पर अरमान मलिक और उनकी दोनों पत्नियों की पॉपुलैरिटी का अंदाज उनके यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलोअर्स की संख्या से लगाया जा सकता है. इनकी रील्स पर लाखों में व्यूज आते हैं. अरमान मलिक को पायल, कृतिका दोनों के साथ रहते हुए किसी के भी जहन में ये सबसे पहले ख्याल आ सकता है कि एक हिंदू कैसे खुलेआम पहली पत्नी से तलाक लिए बिना दूसरी शादी कर सकता है और दोनों के साथ एक ही घर में रह सकता है. साथ ही शान से अपनी लिविंग केमिस्ट्री के रील्स भी सोशल मीडिया पर डाल सकता है. अरमान मलिक पायल और कृतिका के बारे में सब कुछ बताने के साथ deshnama इस स्टोरी में ये बताने जा रहा है कि ऐसे रिश्ते के कानूनी पहलू क्या हैं, कानूनी विशेषज्ञ क्या कहते हैं. लेकिन उससे पहले आपसे अपील है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ घंटी वाला नोटिफिकेशन का बटन जरूर दबा दें, जिससे हमारे सभी नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें. अब अरमान मलिक को लेकर इस बात पर आते हैं कि वो अब भी हिंदू हैं या दूसरी शादी के लिए इस्लाम धर्म अपना लिया. सबसे पहले तो ये गलत भ्रम है कि अरमान मलिक ने पायल से शादीशुदा होने के बावजूद कृतिका से शादी के लिए इस्लाम धर्म अपनाया. ऐसा भ्रम अरमान मलिक नाम और उनकी कृतिका से संतान का नाम जैद होने से किसी को भी हो सकता है. अरमान मलिक अब भी हिंदू हैं, ये बात payal malik ने इंडियन एक्सप्रेस को दिए इंटरव्यू में हाल में साफ की. पायल के मुताबिक अरमान मलिक हिंदू जाट हैं और उन्होंने इस्लाम धर्म नहीं अपनाया है. 35 साल के अरमान मलिक का असली नाम संदीप सिंह है और वो मूल रूप से हरियाणा के हिसार जिले के रहने वाले हैं. अगर आप हिंदू हैं और अरमान मलिक की तरह एक से ज्यादा शादी बिना तलाक दिए करें तो आपको 7 साल की जेल हो जाएगी. हिंदू मैरिज एक्ट यही कहता है. दरअसल इस्लाम को छोड़कर और किसी भी धर्म में बहुविवाह की इजाजत नहीं है. भारत में मुस्लिमों को छोड़कर अन्य किसी का भी बिना तलाक लिए एक से ज्यादा शादी करना अपराध है।
कानूनी विशेषज्ञों का कहना है कि अगर अरमान हिंदू हैं तो उनकी कृतिका से शादी अवैध है। ऐसे में अगर पायल इस शादी के खिलाफ कानूनी तौर पर शिकायत करती तो अरमान को 7 साल की जेल भी हो सकती थी। अक्सर लोगों में ये गलत धारणा है कि अगर कोई हिंदू इस्लाम धर्म अपनाकर दूसरी शादी करे तो उस पर कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती। ऐसी गलत धारणा इस वजह से है कि फिल्म स्टार धर्मेंद्र हिंदू हैं और उन्होंने 1980 में पहली पत्नी प्रकाश कौर के होते हुए भी हेमा मालिनी से शादी की। इस शादी के लिए उन्होंने इस्लाम धर्म अपनाया और अपना नाम बदलकर दिलावर खान रखा। हेमा मालिनी का नाम भी आयशा बेगम रखा गया था। आपको बता दें कि बॉलीवुड में armaan malik नाम के एक पॉपुलर सिंगर म्यूजिशियन भी हैं, जो संगीतकार अनु मलिक के भतीजे हैं और मुस्लिम हैं। सिंगर armaan malik ने ये आरोप लगाया था कि यूट्यूबर armaan malik ने उनके नाम का फायदा उठाने के लिए खुद को armaan malik कहकर प्रचारित किया। यूट्यूबर armaan malik उर्फ संदीप सिंह का जन्म हरियाणा के हिसार जिले के हांसी में 15 दिसंबर 1988 को हुआ। armaan malik का निकनेम गुड्डू है। बचपन में 8वीं में 2 बार फेल होने पर अरमान घर से भाग गए और 4 दिन बाहर रहने के बाद घर वापस लौटे। अरमान ने फिर घर वालों से कहा कि पढ़ाई में दिल नहीं लगता, इसलिए कार मैकेनिक बनना चाहता हूं। कारों के लिए अरमान का बचपन से ही क्रेज था। 19 साल की उम्र तक armaan malik के सिर से माता पिता का साया उठ चुका था। अरमान ने दादी से 2000 रुपए लेकर तब दिल्ली का रुख किया। यहाँ ये बता दें कि पायल और कृतिका से पहले भी अरमान की शादी सुमित्रा नाम की लड़की से 2005 में हो चुकी है। तब अरमान की उम्र सिर्फ 17 साल थी, यानी वो नाबालिग थे। ऐसे में वो शादी बाल विवाह थी। अरमान ने आर्थिक सेटलमेंट के जरिए सुमित्रा से तलाक ले लिया। सुमित्रा ने भी फिर दूसरे लड़के से शादी कर ली थी। दिल्ली में 2011 में अरमान की मुलाकात बैंक में काम करने वाली गुजर परिवार की लड़की पायल से हुई और दोनों में प्यार हो गया। एक हफ्ते के बाद ही पायल ने अपना घर छोड़ दिया और अरमान के साथ मार्च 2011 में शादी कर ली। दोनों का फिर 2016 में एक बेटा हुआ जिसका नाम चिरायु रखा गया। अरमान और पायल की जिंदगी में सब सही चल रहा था कि 2018 में पायल की सहेली कृतिका बसरा उनके साथ रहने के लिए आई। हफ्ते बाद अरमान ने पायल से कहा कि वो और कृतिका शादी करना चाहते हैं। ये सुन पहले तो पायल से बर्दाश्त नहीं हुआ और गुस्से में अरमान का घर छोड़कर एक साल तक अलग रहीं। पायल ने इंडियन एक्सप्रेस से इंटरव्यू में उन दिनों को याद करते हुए माना कि उनके साथ नाइंसाफी हुई, क्योंकि अरमान के लिए ही अपना घर बार उन्होंने छोड़ा था।
फिर शादी के 8 साल बाद अचानक कृतिका उनकी जिंदगी में आ गईं। पायल ने साफ किया कि एक साल अरमान से अलग रहने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि कोई रिश्तेदार, दोस्त काम नहीं आएगा, पति ही साथ देगा। फिर पायल अरमान के पास लौट आई और कृतिका के साथ ही रहना शुरू कर दिया। पायल के मुताबिक कृतिका को भी पता है कि अरमान के लिए सबसे पहले पायल हैं। पायल का कहना है कि आज वो सब खुशी के साथ इकट्ठे रह रहे हैं, अब ऊपर वाला भी कहे तो हम अलग नहीं होंगे। पायल का कहना है कि कृतिका उन्हें बहुत मान देती हैं, वो जो कहती हैं वो कृतिका के लिए पत्थर की लकीर होता है। पायल के मुताबिक घर में वो ही बॉस लेडी हैं, जो वो कहती हैं वही होता है। पायल का ये भी कहना है कि मायके पक्ष से उनका अब कोई कांटेक्ट नहीं है। पायल की उम्र 29 साल और कृतिका की 30 साल है। armaan malik की पायल से अब 3 संतान हैं, 2 बेटे चिरायु और अयान और एक बेटी तुबा। अयान और तुबा जुड़वा हैं। वहीं कृतिका से अरमान का एक बेटा है जैद। अयान, तुबा और जैद का जन्म एक ही साल 2022 में हुआ। armaan malik ने खुद खुलासा किया है कि कोविड-19 के बाद उन्हें आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। एक बार उन पर कार के 11 लोन चढ़े हुए थे और उनके बैंक खाते में सिर्फ 35,000 रुपए ही बाकी बचे थे। armaan malik की किस्मत टिकटॉक ने पलटी। टिकटॉक पर अरमान के 3 करोड़ 30 लाख फॉलोअर्स थे और उससे उनकी महीने की 2-2.5 लाख रुपए की आमदनी हो जाती थी। चंडीगढ़ में जब अरमान ने मूव किया तो 50,000 रुपए महीने का मकान किराए पर लिया और 2 वीडियो एडिटर्स को साथ जोड़ा। सारा खर्च निकालकर भी अरमान को हर महीने 15-20 हजार रुपए की बचत हो जाती थी। हालांकि टिकटॉक पर भारत में प्रतिबंध लग गया, लेकिन टिकटॉक ने यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर अरमान को अच्छी पैठ बनाने में मदद की। आज armaan malik के यूट्यूब चैनल मलिक व्लॉग्स के 77 लाख से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। इंस्टाग्राम पर अरमान के 43 लाख, payal malik के 69 लाख और kritika malik के 86 लाख फॉलोअर्स हैं। आज हालत ये है कि armaan malik की कुल संपत्ति 100 से 200 करोड़ रुपए के बीच बताई जाती है। अरमान खुद दोनों पत्नियों और 4 बच्चों के साथ चंडीगढ़ के जीरकपुर में रहते हैं। अरमान के पास 10 फ्लैट हैं, जिनमें एक फ्लैट में उन्होंने म्यूजिक स्टूडियो बना रखा है। बाकी 6 फ्लैट उनकी टीम और स्टाफ के लिए हैं। payal malik के मुताबिक उनके साथ 40 लोगों की टीम काम कर रही है, जिनमें 6 एडिटर, 3 से 4 कैमरामैन, 2 ड्राइवर, 4 पर्सनल सिक्योरिटी मैन और बाकी हाउस हेल्पर्स हैं। कारों के शौकीन armaan malik के पास फॉर्च्यूनर, HUV, Mahindra और स्कॉर्पियो जैसी गाड़ियां हैं। armaan malik, पायल और कृतिका को कई हरियाणवी और पंजाबी म्यूजिक वीडियोस में देखा जा चुका है। बहरहाल कानून armaan malik, पायल और कृतिका के रिश्ते पर क्या कहता है, इससे एक और बड़ा सवाल है। ये तीनों सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स माने जाते हैं।
फिर ये किस तरह का इन्फ्लुएंस देश की युवा पीढ़ी को पास कर रहे हैं। deshnama के लिए खुशदीप सहगल की रिपोर्ट। आपको ये वीडियो कैसा लगा या अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। आपने deshnama को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन के लिए घंटी वाला बटन दबा ही दिया होगा। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।